नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है NEERAJ भारद्वाज और स्वागत है आपका हमारे YouTube channel GK post में। दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे 11 जून के CURRENT AFFAIRS। तो शुरू करते हैं। अंडमान सागर में शुरू हुआ इंडो थाई कॉर्पेट अभ्यास। भारत थाईलैंड समन्वित गश्ती अभ्यास का 31वां संस्करण 9 जून 2021 से शुरू हो गया। यह तीन दिवसीय गश्ती अभ्यास भारतीय नौसेना और रॉयल थाई नौसेना के बीच आयोजित किया जा रहा है। इस अभ्यास में भारत की ओर से स्वदेशी नौसेना अपतटीय गश्ती पोत आईएनएस सरयू भाग ले रहा है, तो वहीं थाईलैंड की ओर से थाई नौसेना एचटीएमएस काबरी भाग ले रहा है। CORPAT means coordinated patrols. CORPAT अभ्यास दोनों नौसेनाओं के बीच 2005 से हर दो वर्ष में उनकी अंतर्राष्ट्रीय समुद्री सीमा रेखा के बीच आयोजित किया जा रहा है। दोस्तों, थाईलैंड एक एशियन कंट्री है। थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक है और यहाँ की मुद्रा थाई बात है। भारत 2025 तक 20 गीगावाट पवन ऊर्जा क्षमता स्थापित करेगा, GWEC। हाल ही में global wind energy council GWEC ने India wind energy market outlook जारी किया है। इस रिपोर्ट के अनुसार भारत के पास केंद्र और राज्य के बाजारों में 10.3 गीगावाट की पवन ऊर्जा परियोजनाएं निर्माणाधीन हैं। इस रिपोर्ट पर प्रकाश डाला गया है कि भारत 2021 से 25 तक 20 गीगावाट पवन ऊर्जा क्षमता स्थापित करेगा। Global wind energy council GWEC की स्थापना 2005 में हुई थी। यह अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर संपूर्ण पवन ऊर्जा क्षेत्र के लिए विश्वसनीय और प्रतिनिधि मंच प्रदान करता है। इसका मिशन यह सुनिश्चित करना है कि पवन ऊर्जा दुनिया में अग्रणी ऊर्जा स्रोतों के रूप में स्थापित हो, जिससे कई पर्यावरणीय और आर्थिक लाभ मिलते हैं। यूरोपीय संघ पवन ऊर्जा क्षेत्र में अग्रणी बाजार है, जिसकी स्थापित क्षमता लगभग 48 गीगावाट है। इसरो पूर्वोत्तर में विकास परियोजनाओं की सहायता करेगा। केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह के अनुसार भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी के माध्यम से पूर्वोत्तर में विकास परियोजनाओं की सहायता करेगा। इसरो सैटेलाइट इमेजिंग और अन्य अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी के उत्तम उपयोग की पेशकश करेगा। इन एप्लीकेशंस का उपयोग भारत के उत्तर पूर्वी क्षेत्र के सभी आठ राज्यों में ढांचागत परियोजनाओं के बेहतर कार्यान्वयन के लिए किया जाएगा। पूर्वोत्तर के आठ राज्यों में से छह पहले से ही इसरो को अपने विशिष्ट प्रस्ताव भेज चुके हैं। सिक्किम और असम जल्द ही अपने प्रस्ताव भेजेंगे। आईआईटी खड़गपुर ने अर्ली साइक्लोन डिटेक्शन टेक्निक विकसित की।
भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी खड़गपुर ने एक प्रारंभिक चक्रवात का पता लगाने की तकनीक विकसित की है, जो उत्तर हिंद महासागर क्षेत्र में उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के विकास या मजबूती का शीघ्र पता लगाने में मदद करेगी। आईआईटी ने एडी डिटेक्शन तकनीक का उपयोग करके इस तकनीक को विकसित किया है। इस तकनीक का अध्ययन विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग के सहयोग से जलवायु परिवर्तन कार्यक्रम के तहत किया गया था। वायुमंडलीय स्तंभ में पूर्व चक्रवाती एडी भंवरों के प्रारंभिक निशान की पहचान करने के उद्देश्य से यह तकनीक विकसित की गई है। एडी भंवरों की विशेषताओं की पहचान करने के लिए शोधकर्ताओं ने 27 किलोमीटर के मोटे ग्रिड रेजोल्यूशन का उपयोग किया है। फेसबुक ने स्फूर्ति प्रिया को शिकायत अधिकारी नियुक्त किया है। फेसबुक ने अपने शिकायत अधिकारी के रूप में स्फूर्ति प्रिया को नियुक्त करने की घोषणा की है। यह कदम पिछले महीने लागू होने वाले नए सूचना प्रौद्योगिकी नियम 2021 की वजह से लिया गया है। भारत सरकार के नए दिशा निर्देश के अनुसार 50 लाख से अधिक उपयोगकर्ताओं वाली सोशल मीडिया कंपनी को एक शिकायत अधिकारी, नोडल अधिकारी और मुख्य अनुपालन अधिकारी भारत में नियुक्त करना होगा। फेसबुक के संस्थापक मार्क जुकरबर्ग है। फेसबुक का मुख्यालय कैलिफोर्निया, यूएस में है। सुनील छेत्री ने अर्जेंटीना के लियोनेल मेसी को पीछे छोड़ा। सुनील छेत्री ने अर्जेंटीना के लियोनेल मेसी को पीछे छोड़ते हुए चौहत्तर स्ट्राइक के साथ दूसरे सबसे अधिक सक्रिय अंतर्राष्ट्रीय गोल करने वाले खिलाड़ी बन गए हैं। उन्होंने 2022 फीफा विश्व कप और 2023 एएफसी एशियाई कप के लिए संयुक्त रूप से प्रारंभिक क्वालिफाइंग राउंड मैच में यह रिकॉर्ड बनाया। इस रिकॉर्ड के लिए पहले नंबर पर पुर्तगाल के क्रिस्टियानो रोनाल्डो 103 स्ट्राइक के साथ पहले स्थान पर है। सुनील ने भारत को विश्व कप क्वालिफायर में छह साल बाद जीत दिलवाई है। वो विश्व फुटबॉल के ऑल टाइम टॉप टेन में प्रवेश करने से सिर्फ एक कदम दूर हैं। सुनील छेत्री भारत के एक पेशेवर फुटबॉलर हैं और उन्हें कैप्टन फैंटास्टिक के नाम से जाना जाता है। देहिंग पटकाई को बनाया गया असम का सातवां राष्ट्रीय उद्यान। असम सरकार ने अपनी कैबिनेट बैठक में देहिंग पटकाई वन्यजीव अभयारण्य को राज्य का सातवां राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया है। इसे वर्षा वन के नाम से भी जाना जाता है, जिसमें वनस्पति और जीवों की विविधता पाई जाती है। इसे वन्य जीव अभयारण्य के रूप में 2004 को मान्यता दी गई थी। इसका कुल क्षेत्रफल 111.19 वर्ग किलोमीटर है।
देश में दूसरे सबसे अधिक राष्ट्रीय उद्यानों की संख्या अब असम में है। मध्य प्रदेश और अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में नौ नौ राष्ट्रीय उद्यान है।
नौ तारीख की CURRENT AFFAIR की वीडियो में हमने असम के सभी नेशनल पार्क को discuss किया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा और आप वहां से उस वीडियो को देख सकते हैं।
असम के गवर्नर जगदीश मुखी हैं और असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा हैं। लापता व्यक्तियों की पहचान के लिए इंटरपोल ने लॉन्च किया आई फैमिलिया। इंटरपोल ने पारिवारिक डीएनए के माध्यम से लापता व्यक्तियों की पहचान करने और सदस्य देशों में उदासीन मामलों को सुलझाने में पुलिस की मदद करने के लिए आई फैमिलिया नामक नया वैश्विक डेटाबेस लॉन्च किया है। इंटरपोल ने इसे इस महीने के एक महत्वपूर्ण डेटाबेस बताते हुए आधिकारिक रूप से लॉन्च किया। अपने बयान में कहा कि उसने अत्याधुनिक वैज्ञानिक अनुसंधान को लागू किया और दुनिया भर में लापता व्यक्तियों या अज्ञात मानव अवशेषों की पहचान करने के लिए रिश्तेदारों के डीएनए का इस्तेमाल किया। इंटरपोल के अध्यक्ष किम जोंग यांग है। इंटरपोल की स्थापना 7 सितंबर 1923 को हुई थी। इंटरपोल का मुख्यालय लियोन फ्रांस में है। इंटरपोल का आदर्श वाक्य है connecting police for a safer world. इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए आपको हमारी वेबसाइट और Telegram Channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फ्रेंड्स, अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को शेयर कीजिए। जय हिंद, जय भारत।